Hi friends, welcome back to my channel Wajiha Ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम छोटी मच्छी की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी बनता है, तो ट्राई ज़रूर करेगा। और अभी तक आपने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, video को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और बहुत ही आसान तरीके से हम इसको बताएंगे, जिससे आप अपने घर के मसालों से ही इसे बना सकते हैं। कोई भी एक्स्ट्रा मसाला मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आधी किलो मच्छी लिया है, इसका पेट हमने साफ़ कर लिया है और उसके बाद इसको अच्छे से धो लिया। अगर आपको छोटी मच्छी साफ़ करना नहीं आता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी। तो यहाँ पे मैंने इसका पेट साफ़ करके इसको अच्छे से धो लिया है। अब हम मसाला रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक प्लेट में दो चम्मच के करीब मैंने सरसों के दाने लिया है, एक लहसुन की पोटली को हमने छील लिया है और एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने काट के लिया है। अब हमें इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पे इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे। अब अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा। अब हम इसको छोटी मच्छी में डाल देंगे। सारे मसालों को हमें डाल देना है और अब मसालों और मछली को अच्छे से मिला लेना है। आप इस तरह भी मिला सकते हैं और हमें हाथ हाथों से भी मिला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हाथों से मिला रही हूँ क्योंकि मसाले मछलियों में अच्छे से मिलना चाहिए और हल्के हल्के हाथों से मिलाइएगा। देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब हम कढ़ाई गैस पे रख देंगे और कढ़ाई को अच्छे से गर्म करने के बाद हम इसमें दो चम्मच के करीब हमने तेल डाला है। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल का इस्तेमाल किया है। सरसों के तेल से बहुत अच्छा मच्छी का टेस्ट आता है। तेल गर्म होते ही हम इसमें मेथी के दाने डाल देंगे। तो देखिए हम यहाँ पे मेथी के दाने डाल रहे हैं। जैसे ही झाग आना शुरू हो तेल में, वैसे ही हम इसमें मछली डाल देंगे। मछली को आराम से डालिएगा। देखिए मैंने जल्दबाजी में डाला तो तेल गिरते गिरते बचा है पर गिरा नहीं है, तो आप ध्यान से डालिएगा। और अब हमें चम्मच की सहायता से मछली को अच्छे से कढ़ाई में चारों तरफ फैला देना है। इस टाइम पे हम गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे। हमें हाई फ्लेम पे ही पाँच से सात आठ मिनट तक हमें हाई फ्लेम पे पका लेना है। हमें एक स्मेल आना शुरू हो गया है कि हमारा मछली नीचे से चिपक रहा है, तो गैस के फ्लेम को लो करके जो हमारा कढ़ाई में तेल है उसको मछली के चारों तरफ हमें फैला देना है अच्छे से। देखिए इस तरह फैला दीजिएगा आप भी, जिसके जहाँ पर तेल नहीं गए फिश के पास, मछली के पास, वहाँ तक तेल चला जाए। छोटी मच्छी में तेल ज़्यादा रहने से ही बहुत अच्छा टेस्ट आता है छोटी मच्छी का। तो देखिए मैंने चारों तरफ अच्छे से तेल को फैला दिया है। अब दो से तीन मिनट में मीडियम फ्लेम पे ही पकने के लिए छोड़ दूंगी। बीच बीच में चेक करती रहूँगी कि हमारा ये छोटी मछली जल तो नहीं रहा है, इसलिए चेक करते रहिएगा। स्मेल पे ध्यान रखिएगा, जलने का स्मेल आए तो वैसे ही पानी डाल दीजिएगा, जलना नहीं चाहिए तो ध्यान रखिएगा। तो हमारा एक मतलब एक स्मेल आना शुरू हो गया है कि हमारी नीचे से चिपकने लगी है मछली।
इस टाइम पे मैं गैस के फ्लेम को हाई करके एक गिलास के करीब में पानी डाल रही हूँ। ये मसालों वाला पानी ही है। अब हमें हाई फ्लेम पे इसको बॉईल अच्छे से ला दे, लाना है। हमें इस पानी को पूरी तरह हमें सुखा देना है। तो मैंने गैस के फ्लेम को अभी हाई ही रखा है और हमें चम्मच का यूज़ अब बिल्कुल भी नहीं करना। देखिए मैंने एक बार भी चम्मच का यूज़ नहीं किया है, तो ध्यान दीजिएगा चम्मच का यूज़ नहीं करना है। हमें चलाना वलाना नहीं है, नहीं तो हमारी मच्छी ख़राब हो जाएगी, टूट जाएगी। तो हमें पानी पूरी तरह सुखा देना है। देखिए हमारा धीरे धीरे पानी सूख गया है। देखिए हमारी मछली ऊपर आ गई है, यानी पानी हमारा थोड़ा सा हल्का सा बचा हुआ है। तो इस टाइम पे हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। हल्का सा पानी बचे तब गैस के फ्लेम को लो कर दीजिएगा और इसको पाँच मिनट के लिए पकने दीजिएगा। देखिए पाँच मिनट हो गया है। अब मैं गैस के फ्लेम को हाई कर रही हूँ और जो हमारा बाकी का तेल या मसाला लास्ट का जो बचा हुआ है उस स्टेप में आपको कढ़ाई को एक और बार आपको चारों तरफ घुमा देना है, जिससे तेल चारों तरफ मच, फिर मछली में पहुंच जाए। अब हम दो मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पे ही पकने देंगे। आप ध्यान रखिएगा मछली हमारी जलनी नहीं चाहिए। दो मिनट हो गया, हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और लीजिए हमारी ये फ़िश रेडी है। अब इसको ठंडा करके आप इसको सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी बनता है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, bye bye.